तो यहाँ पर कुछ देर पहले मैं फ्लिपकार्ट की ऐप को चेकआउट कर रहा था आपके लिए कि कौन से कौन से टीवीज़ के प्राइसेस सेल के बाद कम हुए हैं और कौन से कौन से टीवीज़ के प्राइसेस बढ़े हुए हैं। वेल, यहाँ पर मुझे ये देखने मिला। जी हाँ, जैसे कि यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो एमआई की नई टीवी लॉन्च होने वाली है और यहाँ पर फ्लिपकार्ट पर ये लिस्ट हो चुका है। हालांकि Mi TV India का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, इंस्टाग्राम हैंडल है, वहाँ पर कोई ऐसा अपडेट नहीं दिया गया है, लेकिन फ्लिपकार्ट पर यहाँ पर जो पोस्टर है वो आ चुका है। यहाँ पर लिखा गया है बैक ऑन पॉपुलर डिमांड। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी जानकारी के लिए बता दूं तो एमआई की जो 32 इंच वाली टीवी थी वो अमेजॉन की बेस्ट सेलर थी, मतलब लाखों की तादाद में एमआई की टीवीज बिके थे। क्यों बिके थे? जी हाँ, नाम की वजह से। टीवी में पिक्चर क्वालिटी एज सच उतनी अच्छी नहीं देखने मिलती, उसके कंपैरिजन में बहुत से अच्छे टीवीज है मार्केट में, लेकिन एमआई की और रेडमी की टीवीज आज भी जो बिकती हैं वो सिर्फ नाम की वजह से बिकती हैं। वन प्लस के साथ भी सेम केस है। लोग सिर्फ ऐसा समझते हैं कि जैसे उनके स्मार्टफोन में आपको अच्छी क्वालिटी मिलती है, सेम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी आपको उनके smart tv में मिलती है, लेकिन ऐसा नहीं है। एम आई टीवीज की ब्राइटनेस मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बहुत कम ब्राइटनेस देते हैं, पिक्चर क्वालिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है और इनोवेशन के नाम पे पूरा जीरो होता है। मतलब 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 इनोवेशन के नाम पे मतलब सो जाते हैं। ये जो टीवीज बिक रही हैं सिर्फ नाम की वजह से बिक रही हैं। वेल, इन सब चीज़ों को साइड रखते हैं। वेल, यहाँ पर बात करते हैं अदर चीज़ों की। तो यहाँ पर ये टीवी 4 अगस्त को लॉन्च होने वाली है 12 बजे। यहाँ पर कुछ स्पेक्स भी थोड़े बहुत बताए गए हैं, जैसे कि 20 वॉट का स्टीरियो स्पीकर मिलने वाला है विविड पिक्चर इंजन के साथ। तो ये नई टीवी 4 तारीख को लॉन्च हो जाएगी। उस दिन मैं अपना डिटेल वीडियो भी आपके लिए लेकर आऊंगा कि क्या कुछ यहाँ पर आपको इस साल 2021 में पैक करके दिया जा रहा है और क्या आपको ये टीवी बाय करनी चाहिए या फिर नहीं। वेल, बात करी जाए एक्सपेक्टेशन की कि क्या कुछ चीज़ें एक्सपेक्टेड है, तो एमआई से मेरी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलेगा, वही सेम चीज़ें मिलेंगी, थोड़ी बहुत चीज़ें आपको घुमा फिरा के दी जाएंगी। शायद से मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको शायद फुल एच डी रेजोल्यूशन दे दिया जाए, जैसे आपको रियलमी में देखने मिल रहा है। इसके अलावा मतलब ऐसा कुछ खास मुझे लग नहीं रहा है। अगर यहाँ पर ब्राइटनेस को इम्प्रूव किया जाएगा एंड पैनल अच्छा दिया जाएगा, देन डेफिनेटली मैं तो सबको रेकमेंड करूंगा और मैं खुद इस टीवी को बाय करके आपके लिए डिटेल वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अगर मेरी कोई डिटेल वीडियो ना है तो समझ जाना टीवी जी हाँ लेने लायक नहीं है। तो ये एक नया अपडेट है एमआई के नए अपकमिंग टीवी को लेकर। टीवी दिखने में मुझे ऑलमोस्ट मतलब पुराने वाले जैसी ही दिख रही है, कोई ऐसा सा कुछ नया लुक नहीं देखने मिल रहा, ना कोई साउंड बार अटैच वगैरह देखने मिल रहा है। वेल देखते हैं, 4 तारीख जो है वो ज़्यादा दूर नहीं है, काफ़ी नज़दीक है। इसके साथ यहाँ पर आज जो है इन्फिनिक्स एक्स वन का 40 इंच वाला वेरिएंट लॉन्च कर दिया गया। ये टीवी अच्छी है, पिक्चर क्वालिटी वगैरह यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। बीस हज़ार रुपये इसकी प्राइसिंग रखी गई है। एंड्रॉइड टीवी है, एंड्रॉयड वाले सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो अगर आपका बजट बीस हज़ार रुपये के आसपास है, आप 40 इंच की टीवी लेना चाहते हो फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ, देन आप यहाँ पर इन्फिनिक्स के इस टीवी को कंसिडर कर सकते हो। इस प्राइस पॉइंट में आपको थॉमसन, ब्लपंक ये सब भी मिल जाएंगे, लेकिन उनमें आपको नेटफ्लिक्स का सपोर्ट नहीं मिलता है। पिक्चर क्वालिटी ऑब्वियस है कि यहाँ पर इन्फिनिक्स से आपको थोड़ी बेहतर मिलेगी, लेकिन नेटफ्लिक्स अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो आप इन्फिनिक्स कंसिडर कर सकते हो। तो ये है एक छोटा सा अपडेट एम आई के अपकमिंग टीवी को लेकर। आपको ये अपडेट कैसा लगा, ये वीडियो यूजफुल लगा, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। जी हाँ, अगर आपने अब तक देखा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एंड अगर आप smart tv लेना चाहते हो या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस लेने की प्लानिंग करो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपके लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।